हेलो फ्रेंड्स, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी methi dal। आप इस दाल को रोटी, चावल या पराठे के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने इस हेल्दी और टेस्टी दाल को कैसे बनाई है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। methikidal बनाने के लिए मैं यहाँ पर लूँगी दो कटोरी तुअर की दाल। सबसे पहले हम दाल को साफ़ करके इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। दाल को मैं पानी से दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लूँगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने दाल को अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम दाल को कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे दाल को बॉईल करने के लिए। दाल को बॉईल करने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी एक गिलास पानी, साथ ही इसमें ऐड करूँगी आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें तीन सीटी आने तक या फिर दाल के गलने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर हमारी दाल अच्छी तरह से पक चुकी है, साथ ही कुकर के अंदर की जो भाप है वो भी निकल चुकी है। तो अब हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे और दाल को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर दाल अच्छी तरह से पक गई है। दाल को हमें इस तरीके से पकाना चाहिए जिससे ये थोड़ी बहुत खड़ी-खड़ी सी रह जाए। तो चलिए दाल पक चुकी है, अब हम दाल में तड़का लगाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम मेथी ली है, जिसे मैंने अच्छी तरह से तोड़कर इसे दो से तीन बार पानी से धो लिया है। मेथी को धोने के बाद इसे मैंने छन्नी में रखकर इसका पूरा पानी छान लिया है। अब हम मेथी को बारीक-बारीक काट लेंगे। हमें मेथी की पत्तियाँ ही लेना है, अगर बीच-बीच में इसके डंठल आते हैं तो हम इसे तोड़कर अलग कर देंगे। तो इस तरह से हम सारी मेथी को बारीक-बारीक काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी मेथी को बारीक-बारीक काट लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर लूँगी दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज, एक कटी हुई हरी मिर्च और दो चम्मच कुटा हुआ अदरक लहसुन। अब हम एक कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक कप तेल। और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच जीरा। जीरे को हमें अच्छी तरह से तड़काना है। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी दो सूखी लाल मिर्च। इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। जैसे ही जीरा और सूखी मिर्ची भून जाएँगे तब हम इसमें ऐड करेंगे कुटा हुआ अदरक लहसुन। अदरक लहसुन को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए प्याज और हरी मिर्च। तो अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेंगे। जब तक कि प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट होके पूरी तरह से नहीं पक जाता तब तक हम इसे अच्छी तरह से पकाते जाएंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो चुटकी हींग। दाल में हींग डालने से दाल का स्वाद बढ़ जाता है। तो हींग डालने के बाद भी हम इसे थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे।
तो प्याज यहाँ पर अब पकने लग गई है और पककर सॉफ्ट होकर गुलाबी भी हो गई है। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर डालूँगी आधी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे इसमें बहुत अच्छा कलर आता है, और एक चम्मच गरम मसाला। अब हम इन सारे सूखे मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक कि इन मसालों में से खुशबू ना आ जाए। यहाँ पर मैंने दो बड़े कटे हुए टमाटर लिए हैं और दूसरी तरफ हमारा मसाला भी अच्छी तरह से भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इस मसाले में कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटर के साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाल देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। टमाटर के ऊपर नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट होकर पक जाते हैं। टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसके लिए इसे हम दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे। तो यहाँ पर टमाटर अच्छी तरह से पककर सॉफ्ट हो गए हैं और इस मसाले में से तेल भी अलग होता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें मेथी डालेंगे। तो ये कटी हुई मेथी इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अब हम मेथी को भी इस मसाले में थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। मेथी को मसाले में भूनते टाइम मेथी से भी थोड़ा बहुत पानी रिलीज़ होता है। तो यहाँ पर मेथी थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसे लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे ये मसाले में अच्छी तरह से पक जाए। एक मिनट बाद यहाँ पर मेथी का पानी अच्छी तरह से सूख चुका है। साथ ही मेथी भी मसाले में अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो यहाँ पर हमारा मेथी दाल का तड़का बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे उबली हुई तुअर की दाल। दाल को हम इस मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने दाल वाले कुकर में एक गिलास पानी डाला है, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दाल में आप पानी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी पतली दाल खाना पसंद है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। वैसे ये दाल खाने में गाढ़ी ही अच्छी लगती है। तो इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर दाल में अब उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। साथ ही इसे बीच-बीच में चम्मच से भी चलाते जाएंगे, वरना दाल तले में चिपक सकती है। हमने दाल को दो मिनट तक पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार है हमारी दाल मेथी। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, ये दाल खाने में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होती है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।